नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में हम जानेंगे कैसे आप HDFC bank में अपनी स्टेटमेंट चेक कर सकते हैं। अगर आपको account statement चेक करनी है पिछले 10 साल की, 5 साल की या लास्ट मंथ की, कोई पर्टिकुलर कोई फाइनेंशियल ईयर की, वो आप कैसे चेक कर सकते हैं हम इस वीडियो में आपको बताएंगे। सबसे पहले लॉगिन कर लेना है आपको HDFC net banking में। उसके बाद आपको यहाँ पे प्रोफाइल दिख रही है यहाँ पे, और यहाँ पे आपको अकाउंट्स दिख रहा है। अकाउंट्स में आपको क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पे आप साइड में देख रहे हैं, यहाँ पे आपको इंक्वायरी दिख रहा है एक ऑप्शन, ये ऑप्शन आपको दिख रहा है इंक्वायरी, इसमें आपको क्लिक कर लेना है। इसमें आप क्लिक करेंगे तो व्यू अकाउंट बैलेंस, और यहाँ पे account statement करंट मंथ और previous month, account statement up to 5 year. अगर अप टू 5 ईयर तक का आपको चाहिए या फिर अप टू 10 ईयर का चाहिए, वो आपको यहाँ पे देख सकते हैं। जैसे हम यहाँ पे हमको चाहिए करंट और प्रीवियस मंथ का, तो हम इसमें क्लिक कर लेंगे। उसके बाद यहाँ पे आपको अकाउंट टाइप दिख रहा है, अकाउंट टाइप आपको सेलेक्ट कर लेना है। यहाँ पे सेविंग एंड करंट अकाउंट और अकाउंट नंबर आपको यहाँ पे सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद सेलेक्ट पीरियड में आपको क्लिक करना है और यहाँ से अपना लास्ट 2 मंथ का ही आपको देखना है, तो यहाँ पे 2 मंथ का ही आप देख सकते हैं, करंट और प्रीवियस मंथ का। यहाँ पे हम सेलेक्ट कर लेते हैं 1 सितंबर से, और यहाँ पे हमको देखना है 23 अक्टूबर तक। उसके बाद हम व्यू में क्लिक करेंगे। व्यू में हम क्लिक करेंगे तो हमारे सामने यहाँ पे स्टेटमेंट दिख रही है। जैसे आप यहाँ पे देख रहे हैं हमारी स्टेटमेंट सामने आ चुकी है। तो हमारे पिछले 2 महीने की स्टेटमेंट ये है। अगर आप इसको प्रिंट करना चाहते हैं तो यहाँ पे लिखा है प्रिंट this page, तो इसको आप प्रिंट भी कर सकते हैं अपनी स्टेटमेंट को। अगर आप अलग कोई टाइम पीरियड के लिए देखना चाहते हैं तो यहाँ पे select another account and period लिखा है, तो इसमें आप सेलेक्ट करेंगे और पर्टिकुलर किसी डेट का देखना चाहते हैं आप, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं। जैसे अब हम यहाँ पे दिखाते हैं अप टू 5 इयर्स का, तो हमने यहाँ पे क्लिक कर लिया है। उसके बाद यहाँ पे हम सेलेक्ट कर लेते हैं। दोबारा से आपको अपना अकाउंट नंबर यहाँ पे सेलेक्ट करना है। सेलेक्ट पीरियड आपको यहाँ पे देख लेना है, जुलाई या फिर अगस्त, जून, जुलाई या प्रीवियस फाइनेंशियल ईयर, जिसका भी आपको देखना है वो देख सकते हैं। या फिर कोई पर्टिकुलर रेंज देखनी है इतने तारीख से इतने तारीख के बीच में, वो भी आप देख सकते हैं। जैसे सेलेक्ट डेट रेंज, तो इसमें हम क्लिक करेंगे। उसके बाद हम यहाँ पे डेट डाल लेते हैं। हमको देखना है यहाँ पे नवंबर 2022 से 1 नवंबर 2022 से हमको देखना है यहाँ पे 1 अप्रैल 2023 तक। तो हम यहाँ पे, और यहाँ पे फॉर्मेट आपको सेलेक्ट कर लेना है। सेलेक्ट फॉर्मेट, किस फॉर्मेट में आप देखना चाहते हैं, टेक्स्ट, MS, PDF, Excel, तो हम यहाँ पे PDF में देखना चाहते हैं और यहाँ पे डाउनलोड का ऑप्शन आ रहा है। डाउनलोड में आप क्लिक करेंगे और आपको एक कैप्चा फिल करना है यहाँ पे। उसके बाद कंटिन्यू में क्लिक कर लेना है। उसके बाद आपको यहाँ पे दिख रहा है thank you your request to download statement. तो यहाँ पे आपकी डाउनलोड स्टेटमेंट के लिए आपने रिक्वेस्ट कर दी है, तो आपको यहाँ पे कुछ फ्यू मिनट्स वेट करना पड़ेगा। उसके बाद आप बैक आ जाएंगे यहाँ पे, या फिर आप यहाँ पे account statement last 5 year, तो यहाँ पे आप देख रहे हैं, यहाँ पे आपको दिख रहा है जैसे हमने 1 नवंबर से 1 अप्रैल देखा था बीइंग प्रिपेयरिंग फॉर डाउनलोड, तो यहाँ पे अभी हमारी PDF prepare हो रही है, कुछ फ्यू मिनट्स लगेंगे यहाँ पे। उसके बाद ऐसा ही डाउनलोड का ऑप्शन यहाँ पे आपको शो हो जाएगा, उसके बाद आप डाउनलोड कर सकते हैं। यहाँ पे आप देख रहे हैं हमारा ये रेडी हो चुकी है हमारी PDF। अब डाउनलोड यहाँ पे दिख रहा है, इसमें आप क्लिक करेंगे तो आपकी PDF यहाँ पे डाउनलोड हो जाएगी और ये PDF आप पढ़ सकते हैं क्या क्या ट्रांजैक्शंस आपकी इस टाइम पीरियड के अंदर हुई है। अगर वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो हमारी वीडियो को लाइक ज़रूर करें। मिलते हैं अगली ऐसी ही इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ। धन्यवाद।